नमस्कार, Zoom News में आपका स्वागत है। संसद का शीतकालीन सत्र 18 नवंबर से शुरू हो रहा है और यह तय माना जा रहा है कि राम जन्मभूमि पर ट्रस्ट का गठन इसी सत्र में एक अध्यादेश के जरिए प्रस्तावित होगा। जी हां, मोदी सरकार इसी शीतकालीन सत्र में वह बिल लेके आएगी जिसके आधार पर एक ट्रस्ट का गठन किया जाएगा जो कि राम जन्मभूमि पर मंदिर का निर्माण करवाएगी। सुप्रीम कोर्ट की ओर से दिए गए आदेश के अनुसार नया ट्रस्ट ही राम जन्मभूमि का निर्माण करवाएगा। ट्रस्ट में कौन शामिल होगा और कौन नहीं, इस मुद्दे पर कई तरह की प्रतिक्रियाएं सामने आ रही है। माना यह भी जा रहा है कि जिस तरह से सोमनाथ का मंदिर ट्रस्ट है जिसमें निजी व्यक्ति भी, सामाजिक लोग भी ट्रस्ट के सदस्य हो सकते हैं, उसी तरह इस ट्रस्ट का गठन किया जाएगा। वास्तविक रूप में ट्रस्ट कैसा होगा, उसका गठन किस तरह से होगा, यह तो सरकार की ओर से आने वाला अध्यादेश ही तय करेगा। लेकिन राम जन्मभूमि का फैसला आने के बाद देश भर में नई चर्चाएं प्रारंभ हो गई हैं। हालांकि इस फैसले के बाद में देश में सांप्रदायिक सौहार्द का माहौल जस का तस है, एक बहुत बड़ी खुशी की बात है और नागरिकों के प्रयासों की जीत है। राम जन्मभूमि न्यास के महंत नृत्य गोपाल दास का यह भी कहना है कि उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री महंत योगी आदित्यनाथ को ट्रस्ट का सदस्य बनाया जाना चाहिए क्योंकि वो गोरखपीठ के महंत भी हैं। नृत्य गोपाल दास ने एक अखबार को दिए गए इंटरव्यू में यह भी कहा कि नए ट्रस्ट की वैसे कोई आवश्यकता नहीं है क्योंकि राम जन्मभूमि न्यास का निर्माण इसीलिए हुआ था कि यहाँ पर मंदिर बन सके। सुप्रीम कोर्ट का आदेश भी मंदिर के लिए है, ऐसे में नए ट्रस्ट की आवश्यकता प्रतीत नहीं होती। क्योंकि सुप्रीम कोर्ट नया ट्रस्ट बनाने के लिए आदेश दे चुका है और सरकार इस ओर कवायद भी शुरू कर चुकी है, तो ये माना जा रहा है कि शीतकालीन सत्र जो कि 18 नवंबर से प्रारंभ होने वाला है, उसमें मोदी सरकार एक अध्यादेश लाएगी और ट्रस्ट नया ही गठित होगा, क्योंकि नया ट्रस्ट गठित करने के लिए सुप्रीम कोर्ट आदेश कर चुका है। सुप्रीम कोर्ट अपने आदेश में नए ट्रस्ट का गठन 3 माह के भीतर करने का आदेश दे चुका है। ऐसे में मोदी सरकार भी जल्द से जल्द नया ट्रस्ट गठित करना चाहती है ताकि किसी तरह का विवाद पुनः खड़ा न हो, क्योंकि Muslim personal law board, Muslim personal law board और असदुद्दीन ओवैसी जैसे कुछ नेता सुप्रीम कोर्ट के फैसले के खिलाफ अपील करने की बात भी कह चुके हैं। इससे पूर्व 2 दिन पहले हुई बैठक में हिंदुस्तान के कुछ प्रमुख संतों ने रामनवमी अथवा चैत्र शुक्ल प्रतिपदा को मंदिर का निर्माण प्रारंभ करने की भी बात कही थी। ऐसे में माना जा रहा है कि सरकार भी इस कार्य को जल्द से जल्द पूरा करना चाहती है, तो उसे ट्रस्ट का निर्माण जल्द ही करना होगा। राम जन्मभूमि और मंदिर निर्माण समेत प्रमुख मुद्दों पर अपनी नजर बनाए रखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए, जुड़े रहिए Zoom News के साथ।